तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे आप अपने laptop या अपने computer में fingerprint पासवर्ड लगा सकते हो। मतलब कि आप अपने laptop में fingerprint पासवर्ड को कैसे इनेबल कर सकते हो। तो दोस्तों, laptop या computer में fingerprint पासवर्ड लगाने का प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसके लिए बस आपको इस वीडियो को अंत तक देख लेना है, जिससे कि आपको भी सारे पार्ट सही से समझ में आ जाएं कि कैसे आप अपने laptop या अपने computer में fingerprint पासवर्ड को इनेबल कर सकते हो। तो दोस्तों, चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, laptop या computer में fingerprint पासवर्ड को इनेबल करने के लिए यहाँ आपको एक विंडोज़ का आइकन शो हो रहा होता है। तो दोस्तों, अब आपको अपने इस विंडोज़ वाले आइकन पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत से ऑप्शंस मिल रहे होते हैं। वहीं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होता है सेटिंग्स का। तो बस अब आपको इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे टैप करना है और सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपके सामने एक नया विंडो ओपन होता है और इधर लेफ्ट साइड में आपको बहुत से ऑप्शंस मिल रहे होते हैं। वहीं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होता है अकाउंट्स का। तो बस अब आपको इस अकाउंट्स वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अकाउंट्स पे टैप करने के बाद इधर आपके सामने एक नया विंडो ओपन होता है। तो दोस्तों, अब आपको इसे थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और कुछ इस तरह से अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको एक कॉलम मिल रहा होता है अकाउंट सेटिंग का, और अकाउंट सेटिंग वाले कॉलम में यहाँ दूसरे नंबर पे आपको ऑप्शन मिल रहा होता है साइन इन ऑप्शन का। तो अब आपको इस साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल रहा होता है fingerprint रिकॉग्नाइजेशन का, जहाँ से आप अपने laptop या अपने computer में fingerprint को इनेबल कर सकते हो। तो दोस्तों, fingerprint इनेबल करने के लिए सिंपली अब आपको यहाँ पे टैप करना है और अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा होता है सेटअप का। तो बस अब आपको इस सेटअप वाले ऑप्शन पे टैप करना है। सेटअप पे टैप करने के बाद अब आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिल रहा होता है। तो अब आपको गेट स्टार्टेड पे टैप करना है। गेट स्टार्टेड पे टैप करने के बाद अब आपको यहाँ पे चार या छः अंकों का कोई भी पिन इंटर कर लेना है। पिन इंटर करने के बाद अब आपके laptop या आपके computer में जहाँ पे fingerprint लगाने का ऑप्शन है, तो सिंपली अब आपको वहाँ पे अपना fingerprint इनेबल कर लेना है। कुछ इस तरह से अलग-अलग तरीके से अब आपको वहाँ पे अपना fingerprint इनेबल कर लेना है। fingerprint इनेबल करने के बाद यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा होता है क्लोज का। तो बस अब आपको क्लोज वाले ऑप्शन पे टैप करना है और जैसे ही आप क्लोज वाले ऑप्शन पे टैप करते हो, आपके laptop या आपके computer में fingerprint lock successfully enable हो जाता है। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से आप अपने laptop या अपने computer में fingerprint lock को इनेबल कर सकते हो।